हेलो फ्रेंज आज मैं आपके साथ एक बहुती हेल्दी लड्डू की रेसेपी शेयर करने वाली हूँ तो प्लीज आप वीडियो को लाइक कीजिए शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कीजिएगा तो फ्रेंज ये हेल्दी लड्डू बनाने के लिए हम सबसे पहले एक कड़ाई में वन टेबल स्पून घी गरम करेंगे अब हम इसमें हाफ कप नाचनी या रागी का आटा डालेंगे और इसे लो टू मीडियम फ्लेव में भूनेंगे फ्रेंज ये नाचनी या रागी का आटा एक बहुत थी हेल्दी निट्रिशियस ग्लूटेन फ्री और फाइबर रिच होता है इसके कई हेल्फ बेनिफिट्स है तो फ्रेंज हमें इसी तरह कुछ मिनिट्स के लिए इसे इस तरह भूनना है तो देखिए ये आटे को कुछ दिर भूनने के बाद इसका कलर भी चेंज हो गया है और इसमें एक अच्छी सी स्मेल भी आने लगी है तो अब देखिए ये हमारा आटा पुरी अच्छी तरह भून गया है अब फ्रेंट्स हम एक कडाई में फिर से वन टेबल स्पून घी गरम करेंगे और इसमें जैगरी या गूर अट करेंगे तो फ्रेंट्स यहाँ मैंने हाफ कप गूर लिया है और इसे घी में अड्ट कर दिया है इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और अब हम इसमें 1 फोट कप पानी डाल के इसे अच्छे से बोईल करेंगे तब तक जब तक कि ये गुर अच्छे से मेल्ट न हो जाए और इसकी कंसिस्टिंसी थिक न हो जाए तो देखी फ्रेंट्स ये गुर को कुछ मिनिट तक बोईल करने के बाद गुर की कंसिस्टिंसी थिक हो गई है आप इसे इस तरह चेक करके भी देख सकते हैं अब हम इसमें नाचनी का आटा मिक्स करेंगे और कुछ रोस्टेट पीनट्स या मुंगफली मिलाएंगे ये मैंने थोड़े से घी में मुंगफली को भून लिया है और अब हम इसमें मिलाएंगे पफ्ट या फूले हुए अमरंद के दाने या राजगीरा या राम द्यनम ये भी बहुत ही हेल्दी और निट्रिशल्स है और ये ग्लुटन फ्री है तो इसे अब अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे तो दीखिए इन सभी चीजों को अच्छे से मिक्स और बाइन करने के बाद हमें इस तरह के एक डो बना लेना है और ध्यान रहें जब ये वाम हो तभी आप इसके अब इस तरह से छोटे-छोटे लड्डू बना सकते हैं तो ये देखिए हमारा हेल्दी लड्डू बन गया है तो फ्रेंड्स देखिए ये हमारे अमेजिंगली सूपर हेल्डी और नूट्रिशिस और नो शुगर रागी राजगीरा लड्डू रेड़ी है और ये बहुती टेस्टी भी है मैंने इसमें सिर्फ पीनर्स आड्ड कि प्लीज इसे ज्यादा से ज्यादा लाइक करें शेर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी करें और मेरे नए वीडियो की नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें थैंक यू टेक केर